शापूरा सहर में बंदर पकड़ने का नगरपालिका का रवया अवैद वैपार बिश्टचार और बंदरों से अवैद कमाई का जर्या बना हुआ है यह नगरपालिका का अनवरत चलने वाला वैद ब्रिष्टचार वैपार है टेंडर होता है जान बूच कर पूरे बंदर नहीं पकड़े जाते अगर पूरे पकड़ लिए जाये तो फिर टेंडर नहीं होगा और इनकी कमाई बंद हो जाएगी क्योंकि हर टेंडर के बिल पास करने पर मोटा कमिसन होता है या अनवरत चलने वाला पालिका का बर्सों से वैपार एवं ब्रिष्टचार की प्रक्रिया का हिस्सा है और यह कई बर्सों से जारी है शापूरे सहरे में इन दिनों बंदरों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है जुसके तहत आजकल बं इतने घर में सुरक्षित है और ना ही रास्ते में क्यूंकि लगातार बढ़ती बंदरों की संख्या से चारों तरफ बंदरों का आतंक फैल रहा है जिसको लेकर नगरपालिका प्रिशासन की तरफ से बंदरों को पकड़ने एवं उनको अन्य जगह चोड़ने की किसी भी त परती संख्या एवं आतंक के कारण चारों तरफ बंदरों का आतंक रहने के कारण बच्चे ना तो घर की छट पर खेल पाते हैं और ना ही खुले मैदान में वा गलियों में जुसके कारण परीजनू को अपने बच्चों को कमरों में ही रखना पड़ रहा है जुससे बच् अपने आप में बेपरवा प्रविति को दर्साता है जुसके कारण नामजन में प्रिश्चासन के खिलाफ गहरा रोस व्यापत हो रहा है ऐसे ही आवारा पसू और सांड सारे देने शहर में घुमते रहते हैं लेकिन इनको पकड़ने वाला कोई नहीं है या अपस में करेंगे शापरा नगरपाली का की परमुक समश्या के बारे में जिससे यहां का आम सहरी आतंकित है बंद्रों की समश्या सबसे परमुक समश्या है और ये बरसों से चलियारी समश्या है लेकिन नगरपाली का इसका हल नहीं निकाल सकी बार बार टेंडर होते हैं बार बार लेकिन पूरे बंदर नहीं पकड़े जाते, यह जानबूच कर किया जाता है, यह अवेद, व्यापार और ब्रस्टाचार का नगरपालिका का इस्सा है, क्योंकि बार-बार टेंडर होंगे, बार-बार जो है कमिशन मिलेगा उनको, इसलिए बंदर पूरे नहीं पकड़े जा इस बोड का आंकड़ा तो हमारे पास नहीं है, लेकिन अब सहर के जो निवासी है, वो काफी परेशान है, बच्चे, बुजुर्ग और वास्तिक रूप से ग्रेनिया ज्यादा परेशान है, रोसोवी में से बंदर सामान ले जाते हैं, कपड़े भार देते हैं, बच्चे बार नहीं खेल सकते, और ये अनवरत चलने वाला नगर पालिका का अवेद बरस्टाचार जो है, बरसों से चला रहा है, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ इसी बोड का ये परकरण है, या अब की बात है, ये पिछले बोडों का यही हाल था, और इस बार भी यही हाल है, लेकिन इस समश्या का अंत नहीं हो पारा, बंदर पूरे नहीं पकड़े जाते, आदे पकड़े जाते हैं, या थोड़े बोड संख्या में पकड़े जाते हैं, तो ये जानभूच कर किया जाता है, फिर बाद में फिर दोबारा टेंडर होता है, हर सालाना टेंडर होते हैं, इस ब मोत का शिकार हो चुके हैं कई लोग घायल हो चुके बंदरों से और सांडो और आवारा पसुओं से लेकिन इन समश्याओं की और कोई ध्यार नहीं दी जाया रहा और बंदर पकड़ने का तो फिर भी टेंडर होता है कुछ थोड़े बहुत पकड़े जाते हैं लेकिन आवार बंदरों आवारा पसुओं और सांडो से कब मुक्ति मिलेगी यहां की जन है और बुजूर्ग वेक्तियों में आते हैं बंदरों की आतंग से आप कितना परेशान है और इसके बारे में आपका क्या कहना है बंदरों के कारण पूरा गाव शापुरा परेशान है हम तो हैं बागी आम जनता भी परेशान है इसके कई बार टेंडर हो चुके लेकिन पकड़े नहीं जा सके आज तक भी और जब जब भी टेंडरों होते हैं वो क्यों खारीजू जाते हैं क्यों आदूरा काम होता है यह समझ में नहीं है अभी तक इसके पीछे कोई ब्रष्टाचार क प्यापार का अनवरत चनले वाला बरसों से पाली का परसासन का इस्सा है संभवत है सही हो सकता है यह बात कि वो पकड़े नहीं जा रहे हैं बार बार टेंडर होने के परस्चार भी